सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है श्रृंखला ऑडियो बुक। इस श्रृंखला में आइए सुनते हैं कक्षा 10 के इतिहास विषय की पाठ्यपुस्तक Bhaarat और समकालीन विश्व भाग दो। वाचन स्वर संजय चंसोरिया।
Parichay. हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहाँ राष्ट्रों की उपस्थिति स्वाभाविक मान ली गई है। हम लोगों को राष्ट्रों से जुड़ा हुआ एक राष्ट्रीयता का हिस्सा मानकर चलते हैं। हम मानकर चलते हैं कि यह जुड़ाव आदिकाल से चला आ रहा है। हम देशों और राष्ट्रों को एक ही मानते हैं। दोनों शब्दों को पर्यायवाची की तरह देखते हैं। हम देशों को ऐसे एकीकृत भूक्षेत्रों के रूप में देखते हैं जिनकी एक निश्चित अंतर्राष्ट्रीय सीमा, एक सुपरिभाषित भूभाग, एक राष्ट्रीय भाषा और एक केंद्रीय सरकार होती है। अगर हम टाइम कैप्सूल में बैठकर 18वीं सदी के मध्य में जा पहुंचें और ऐसे राष्ट्रों को खोजने की कोशिश करें जैसे हमें आज दिखाई देते हैं, तो वे हमें नहीं दिखेंगे। अगर हम लोगों से उनकी राष्ट्रीयता के बारे में पूछेंगे, उनकी राष्ट्रीय पहचान के बारे में पूछेंगे, तो वे हमारे सवालों को समझ भी नहीं पाएँगे। दरअसल उस समय राष्ट्र अपने आधुनिक रूप में नहीं थे। लोग राजतंत्रों, छोटे-छोटे राज्यों, रियासतों, रजवाड़ों में रहते थे, न कि राष्ट्रों में। प्रसिद्ध इतिहासकार एरिक हॉब्सबॉम ने एक बार कहा था कि आधुनिक राष्ट्रों का सबसे बेजोड़ पहलू उनकी आधुनिकता में निहित है। जी हां, इसके अस्तित्व का इतिहास 250 साल से पुराना नहीं है। तो आधुनिक राष्ट्र किस तरह अस्तित्व में आया, यह प्रश्न है। किस तरह लोग खुद को एक राष्ट्र से जुड़ा हुआ मानने लगे? एक राष्ट्र से जुड़ाव का भाव एक समय के बाद ही विकसित हुआ था। इस पुस्तक के पहले दो अध्यायों, खंड एक में इसी इतिहास को समझने की कोशिश की गई है। यहां आप देखेंगे कि किस तरह Europe में Rashtrawad का विचार उपजा, किस प्रकार भूभागों को एकजुट किया गया और राष्ट्रीय सरकारें बनाई गईं। यह दशकों तक चलने वाली प्रक्रिया थी जिसमें बहुत सारे युद्ध और क्रांतियां हुईं।
बहुत सारे वैचारिक संघर्ष और राजनीतिक टकराव हुए। Europe की चर्चा अध्याय एक से हम अपना ध्यान Bhaarat अध्याय दो में Rashtrawad के विकास पर केंद्रित करेंगे, जहाँ Rashtrawad का स्वरूप उपनिवेशवाद तथा साम्राज्यवाद विरोधी आंदोलनों से तय हुआ था। आपको यह समझने में मदद मिलेगी कि किस प्रकार औपनिवेशिक देशों में Rashtrawad नाना प्रकार से अस्तित्व में आ सकता है। वहाँ बिल्कुल अलग-अलग किस्म के आदर्शों का महिमा मंडन हो सकता है और उन्हें अलग-अलग प्रकार की संघर्ष पद्धतियों के लिए प्रयोग किया जा सकता है। इन अध्यायों में Rashtrawad की कहानी कई स्तरों पर आगे बढ़ेगी। इसमें आपको ज्यूसेपे मेत्सिनी और महात्मा गांधी जैसे महान नेताओं के बारे में पढ़ने को मिलेगा। Rashtrawad को हम केवल महत्वपूर्ण नेताओं के शब्दों और कृत्यों तथा उनके नेतृत्व में घटी बड़ी व नाटकीय घटनाओं के ज़रिए समझ नहीं सकते। हमें आम लोगों की आकांक्षाओं और गतिविधियों को भी देखना होगा। देखना होगा कि दैनिक जीवन की छोटी-छोटी घटनाओं में Rashtrawad किस तरह अभिव्यक्त होता है और वह प्रत्यक्षतः भिन्न एवं असंबद्ध सामाजिक आंदोलनों से निर्धारित होता है। Rashtrawad कैसे फैलता है, यह समझने के लिए हमें न केवल यह जानना पड़ेगा कि नेता क्या कहते थे, बल्कि यह भी समझना होगा कि लोग उनके शब्दों को कैसे समझते व अपनाते थे। अगर हम इस बारे में जानना चाहते हैं कि लोग कैसे एक राष्ट्र के साथ जुड़कर देखने लगे, तो हमें उस प्रक्रिया की महत्वपूर्ण राजनीतिक घटनाओं को ही नहीं, बल्कि इसको भी समझना होगा कि राष्ट्रवादी भावनाओं को कला व साहित्य, गीत और कथाओं के ज़रिए कलाकारों और लेखकों ने किस तरह पोसा था। खंड दो में हम अर्थव्यवस्थाओं और आजीविकाओं पर विचार करेंगे। पिछले साल आपने चरवाहों और वनवासियों के बारे में पढ़ा था, जिन्हें बीते जमाने के अवशेषों की तरह देखा जाता है, जबकि वास्तव में वे इसी आधुनिक दुनिया का हिस्सा हैं जिसमें हम रहते हैं। इस साल हम उन घटनाओं पर विचार करेंगे जिन्हें आधुनिकता का प्रतीक माना जाता है, यानी वैश्वीकरण और औद्योगिकरण। इस भाग में हम इन बदलावों के इतिहास के विविध आयामों की पड़ताल करेंगे।
अध्याय चार में आप देखेंगे कि किस तरह भूमंडलीकृत विश्व एक लंबे और जटिल इतिहास से उपजा है। प्राचीन काल से ही तीर्थयात्री, व्यापारी, मुसाफिर अपने साथ सामानों, जानकारियों और दक्षताओं को लिए दूर-दूर तक जाते रहे हैं। उन्होंने विभिन्न समाजों को इस प्रकार एक दूसरे से जोड़ा है कि अक्सर उनके अंतर्विरोधी परिणाम भी सामने आए हैं। खाने की चीजें और पौधों की प्रजातियाँ एक इलाके से दूसरे इलाके में जा पहुंची। सूचना और स्वाद बदल गए और बीमारी व मौत का दायरा भी फैल गया। जब पश्चिमी ताकतें सभ्यता का झंडा लिए अफ्रीका के दूर-दूर इलाकों में जा रही थीं, वहाँ की बेशकीमती धातुओं और दासों को Europe और अमेरिका ले जाया जा रहा था। जब वैश्विक बाजार के लिए कैरिबियाई द्वीप समूह के बागानों में कॉफी और गन्ने की खेती की जा रही थी, तो इन बागानों के लिए Bhaarat और चीन से गिरमिटिया मजदूर भेजे जा रहे थे। खंड तीन में आप मुद्रण संस्कृति के इतिहास को पढ़ेंगे। छपी हुई चीजों से घिरे हम लोगों को यह कल्पना करना भी मुश्किल दिखाई पड़ सकता है कि एक जमाने में प्रिंटिंग जैसी चीज होती ही नहीं थी। अध्याय पाँच में इस बात पर विचार किया गया है कि किस तरह समकालीन दुनिया का इतिहास छपाई के तकनीक के विकास के साथ अभिन्न रूप से जुड़ा रहा है। वहाँ आप देखेंगे कि छपाई ने सूचनाओं और विचारों, बहसों और चर्चाओं, विज्ञापन और प्रचार तथा नाना प्रकार के नए साहित्य के प्रसार को किस तरह संभव बनाया है। जब हम रोजमर्रा जिंदगी के ऐसे विषयों पर चर्चा करते हैं तो हम इस बात को समझने लगते हैं कि दुनिया की मामूली चीजों को समझने में भी इतिहास कितना मददगार हो सकता है। नीलाद्री भट्टाचार्य, मुख्य सलाहकार, इतिहास। अभी आप सुन रहे थे ध्वनि पाठ्यपुस्तक
Bhaarat और समकालीन विश्व भाग दो।
वाचन स्वर
संजय चंसोरिया।
निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.